Hey welcome back to our channel. तो आज की इस वीडियो में जानेंगे आप किसी भी इमेज को JPG, pdf, PNG या GIF, JPEG में कन्वर्ट कैसे करेंगे, कंप्लीट इस वीडियो में जानेंगे। तो चैनल पे नए चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। सबसे पहले आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाके सर्च करना है इमेज कन्वर्टर। इस तरह का आपको एक ऐप दिखेगा, इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपने इसको ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, single image, multiple image and result folder. तो इसमें से अगर आपके पास सिंगल इमेज है, आपके पास एक इमेज है, उसको आप JPG या JPEG में कन्वर्ट, PNG में आपको कन्वर्ट करना है तो सिंगल इमेज में क्लिक करके आप यहाँ से उठा सकते हैं। अगर बहुत सारी इमेज है उनको आप pdf में कन्वर्ट करना चाहते हैं या एक साथ JPEG में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मल्टीपल इमेज में क्लिक कर सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे एक ही इमेज को उठा रहा हूँ तो मैं सिंगल इमेज पर क्लिक करूँगा। उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आएंगे कैमरा, अगर आप कैमरे से लेना चाहते हैं तो कैमरे से, अगर पिकअप इमेज है तो पिकअप इमेज, नहीं तो गैलरी से। तो मैं यहाँ से गैलरी पे क्लिक करके गैलरी से उठा लेता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे इमेज आ चुकी है। सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ से इसका नेम चेंज करना है। तो यहाँ से आपको जो भी इसका नेम चेंज करना है यहाँ से आप इसका नेम चेंज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट ऊपर आप देखेंगे कन्वर्ट फॉर्मेट, आपको कौन से फॉर्मेट में चाहिए, JPG, pdf या PNG, WEBP and GIF, JPEG, जिसमें भी आपको चाहिए आपने उसमें रख लेना है इसको। मुझे JPEG में चाहिए था, मैंने JPEG में रख लिया है। उसके बाद नीचे आप देखेंगे यहाँ पे बिफोर, पहले 109 KB का था इसका साइज, अभी 101 हो गया। अगर आपको इसका साइज और कम करना है तो यहाँ से आपने कंप्रेस लेवल को बढ़ाना है। अगर आप 100 पर रखेंगे तो इसका साइज आप देखेंगे अभी 24 हो गया है, इसका बहुत कम हो गया है। और थोड़ा सा कम करना था आपका तो आप इस तरह से यहाँ से कम कर सकते हैं। अगर आपको बढ़ाना था तो आप बढ़ा भी सकते हैं इसको। ओके, तो यहाँ पे अभी देखेंगे आप साइज़ इसका KB में बढ़ चुका है। अगर यहाँ पे साइज़ ज़्यादा होता तो ये MB में भी आ जाता। ओके, तो मुझे कम ही चाहिए था तो मैं कम पे रख लेता हूँ उसको। उसके बाद आपने नीचे जो यहाँ पे चेक का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है। तो अभी फ़ाइल आपको यहाँ से सेव करना चाहते हैं सेव करें, एक्सपोर्ट, शेयर, डिलीट, जो भी आपको करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। आपको साइज़ यहाँ पे दिख रहा है 24 KB आपकी फ़ाइल का साइज़ है यहाँ पे जो इमेज है। और यहाँ पे आप देखेंगे जो इमेज है JPEG में कन्वर्ट हो चुकी है। तो पहले मैं इसको सेव कर लेता हूँ। तो सेव डन हो गया। अगर शेयर करना चाहते हैं यहाँ से आप डायरेक्ट शेयर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो इमेज मैंने सेव करी थी वो सी एस इमेज कन्वर्टर के फोल्डर से अंदर गैलरी में आ चुकी है। तो इसी तरह से आप किसी भी इमेज को कन्वर्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए। And thanks for watching, see you in next video.